सब्सक्राइब कीजिए चैनल हिंदी टूम मास्टर और आने वली लेटिस्ट वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए पहला आइकन को दबाईए कैसे हैं आप लोग दोस्तों आदि आपके पास इस टैड का मोबाल है जिसके अनर सरफ एकी सिंब और एकी कार्ट लगता है जैसरा कि आप देख पा रह serious ऐसे सिर्म और एक लेकिन इसमें आती हम चाहें कि दो सिम और एक मेमोरी कार्ड यूज़ करें तो यह पॉसिबल नहीं है आपके साथ भी यही प्रॉब्लम होती होगी तो दोस्तों इस समस्या को दूर करने के लिए एक प्रोड़क्ट आता है जिसका नाम है हाईब्रीड सिम स्लॉड यह दोस्तों हमने मगाय है और हम इसकी अनवॉक्सिंग करते हैं और डेकते हैं कि इसको किस प्रका दे हम अपने मोबाल में यूज़ कर सकते हैं तो चले भाएंट दिखते हैं इसकी अश्सल्ग को बीट धा एक देखन चाहते हैं तो इसका लिंक मैंने आप इसकी सारहodus ले सकत है मैंने 299 रुपे मंगाया था और इस समय अभी इसकी प्राइस कम जादा होती रहती है तो हो सकता है कि आपको 160 रुपे से लेके 300 रुपे के बीच में यह बिल जाएगा तो चलिए हम इसकी अन्बोक्सिंग करते हैं कि यह देखिए इस प्लोड़ों खुलने कवाल हमां पास यह बॉक्सिंग करता है और इस बॉक्स के अंदर हम देखते हैं कि यह निकला इसका सिंचलोड तो सब्सक्राइब यह सिंचलोड है और इसके अंदर भी एक रेपर लगा हुआ है कि यह देखिए इस तरीके का होता है यहां पर आप अपनी सिंप यहां पर लगा सकते हैं तो इसको अपने मोबाल में किस प्रका से युज़ करना है चलिए देखते हैं तो इसके लिए दोस्तों मैं आपको बहुत आसान तरीका है बता देता हूं यह साड़ी चीज़े हंता दीजिए यहां पर तो सिर्फ आपकी एक बड़ी सिम लगेगी तो आप यहां पर यह वाली सिम लगा सकते हैं उसके बाद आप अपने मेमोरी कार्ट को यहां पर रखिए उसके बाद आप इस हाइविर्ड सिम स्लोट को इस तरीके से आपको रखना है जिस परकार से आपकी यह सिम होती है आप सिम यहां पर यह रखते थे तो उसी टाइप से आपको यह वाला इस तरह रखना है ताकि आपका एक कनेक्टर इस पर सेट हो जाएगा और एक मेमोरी क पे और यह सिम स्लोट पे यह तीनों कनेक्टर आपके यूं हो जाएंगे और आपको बड़ी साब्धाने से यूं इसके सेंटर में रखा है जैसे हम सिम लगाते हैं ठीके फ्रेंग कि उसके वाद आप उसको अपने मोबाल के अंदर आहिस्ता से सेट कर दीजिए अब और आईस्ता आउस्ता इसको पुष कर दीजिये इस देखिए बहुत ईजी ली यह फिट हो जाता है बहुत ही फैक्सिवल है और प्लप पेपर की तरह यह होता है यानि कि बलुग गेपिंग गेपिंग में यह आशानी से तो यहां पर दिया हुए कि किस टाइब से आपको अपनी सिम लगाना है तो यहां पर आप इसके साइन को देखते हुए इसमें फिट कर सकते हैं इसमें लगा दीता हुए तो यह मेरी सिम लग गई है दोस्तों और अब इसका आजानी से हम यूज़ कर सकते हैं और इसके उपर आपको यूँ करके इसके उपर आपको एक रेपर लगाना हुआ ताकि इसको अस्विदा ना हुआ आपको चलाने में तो हम इसके उपर रेपर लगा लेते हैं तो इस टाइप से आपको कबल लग जाए यह थोड़ा सा उठावगा लगता लेकिन हमको इसको कंप्रोमाइज करना पड़ेगा को कि हम अपनी डबल सिम भी चलाना चाहते हैं तो थोड़ा बहुत कंप्रोमाइज हमको करना ही होगा दोनों सिम लगाने के बाद मेरे दोनों सिम के नर्वक यहां पर आ चुके हैं आप देख सकते हैं इस प्रिकार से आप अपनी सिंगल सिम मोबाल में डबल सिम कर सकते हैं बहुत ही आसान है और नुम्मित करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी इसलिए वीडियो को लाइब जरू कीजेगा तो दोस्तों कमेट करके हमें बताएगे आज की वीडियो आपको कैसे लगी मैं आपको फिल मिलूँगा इसी प्रकाफी किसी